नमस्कार दोस्त, स्वागत है आपका PRSD news चैनल पर। विज्ञान ने प्रगति की राह पर चलते चलते एक ऐसा मुकाम हासिल कर लिया है कि इंसानी जिस्म में सूअर का दिल भी अब धड़क सकता है। जी हाँ, ये कोई विज्ञान का उपहास नहीं, बल्कि मैरीलैंड में घटित घटना की हकीकत है। आए दिन हम विज्ञान के नए नए खोज हर क्षेत्र में होते देखते हैं। अत्याधुनिक मशीनों, तकनीकी उपकरणों, सुविधाओं के माध्यम से ही मानव जाति के स्वास्थ्य सुविधा में सुधार हुआ है, जिसकी वजह से पहले की तुलना में विश्व स्तर पर मृत्यु दर में भी कमी आई है। उसी दिशा में अभी हाल ही की खबर ने दुनिया में खासकर मेडिकल क्षेत्र में तहलका मचा दिया है। मेडिकल इतिहास में ये पहली बार हुआ है कि अमेरिका के मैरीलैंड में सर्जनों द्वारा एक इंसानी शरीर में सूअर का दिल ट्रांसप्लांट सफलतापूर्वक किया गया। इसी खबर से जुड़े सभी तथ्यों की संक्षिप्त रिपोर्ट आज हम आपके साथ साझा कर रहे हैं। सूअर का दिल आदमी के दिल से कितना मेल रखता है? अमेरिकन डॉक्टर ने पहली बार सूअर के दिल को इंसान में ट्रांसप्लांट किया। यह दुनिया का पहला ऐसा मामला है। सूअर का हार्ट इंसान में कैसे लगाया गया, यह ट्रांसप्लांट कितना मुश्किल था, मरीज में नए हार्ट की स्थिति कैसी है, हार्ट फेल से जूझने वाले सत्तावन वर्षीय डेविड बेनेट ने चार घंटे चली सर्जरी के दौरान सूअर का हार्ट लगवाया। सर्जरी अमेरिका के मैरीलैंड यूनिवर्सिटी मेडिकल सेंटर में की गई। ट्रांसप्लांट के बाद डॉक्टर की देखरेख में मरीज को रखकर यह जानने की कोशिश की जा रही है कि उसका शरीर इस नए हार्ट को स्वीकार कर पाएगा या नहीं। विशेषज्ञों का कहना है कि मरीज में लगाया गया नया हार्ट कितना सफल होगा, इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। किस प्रकार लगाया गया सुअर का दिल? डेली मेल की एक रिपोर्ट के अनुसार सबसे पहले स्वस्थ सुअर को चुना गया। इसके शरीर में इंसान के छह तरह के जीन भी इंजेक्ट किए गए ताकि ह्यूमन बॉडी इसे स्वीकार कर सके। इसके बाद सुअर में कुछ ऐसे जीन भी इंजेक्ट किए गए जो कि इसके आकार को बढ़ने से रोकते हैं ताकि इंसानी शरीर में पहुंचने के बाद ये स्थायी रहे। नौ घंटे चली सर्जरी के दौरान मरीज के डैमेज हुए हार्ट को निकाला गया और सुअर के जेनेटिकली मॉडिफाइड हार्ट को ट्रांसप्लांट किया गया। क्यों चुना गया सुअर का हार्ट? सर्जरी से जुड़े डॉक्टर्स का कहना है कि मरीज के लिए सुअर का हार्ट चुनने की कई वजह रही। पहली बात, सुअर का दिल आसानी से उपलब्ध हो सकता है। दूसरा, छह महीने के अंदर इसके दिल के आकार को इंसानी हार्ट के आकार के मुताबिक बदला जा सकता है। यही वजह है कि कई बायोटेक कंपनियां सुअर के अंगों को विकसित कर रही हैं ताकि इनका इस्तेमाल ह्यूमन ट्रांसप्लांट के लिए किया जा सके। मरीज के नए हार्ट को पंप मशीन से कनेक्ट किया गया। डेली मेल के मुताबिक विशेषज्ञों का कहना है कि डेविड के हार्ट को एक ऐसी मशीन से कनेक्ट किया गया जो ब्लड पंप करने में मदद करती है। जल्द ही ये पता चल जाएगा कि मरीज का शरीर सुअर के दिल को स्वीकार कर पा रहा है या नहीं, इसलिए अगले हफ्ते मरीज के लिए बहुत अहम है। विशेषज्ञों का कहना है कि यह ट्रांसप्लांट मुश्किल था क्योंकि किसी जानवर के हार्ट को इंसान में लगाना इतना आसान नहीं है। यह एक तरह का प्रयोग है। अगर ये सफल होता है तो ये चिकित्सा जगत के लिए एक बड़ी खोज साबित होगी। ऑर्गन ट्रांसप्लांट कराने वाले मरीजों की संख्या अब बढ़ रही है। बेनेट एक पेशेवर मजदूर हैं। सर्जरी से पहले बेनेट ने कहा था कि मेरी हालत गंभीर है, स्थिति ऐसी है कि या तो मैं दुनिया छोड़ दूं या ट्रांसप्लांट करा लूं। मुझे मालूम है कि मेरे पास कोई विकल्प नहीं है और मैं जीना चाहता हूं। अमेरिका और ब्रिटेन में ऑर्गन ट्रांसप्लांट कराने वालों की संख्या तेजी से बढ़ रही है। वैज्ञानिक समस्या का समाधान ढूंढने में लगे हैं, इसलिए अब वो जानवरों के अंगों को इंसान में ट्रांसप्लांट करने के लिए नए प्रयोग कर रहे हैं। डेली मेल के मुताबिक करीब एक लाख बीस हजार अमेरिकी लोगों को वर्तमान में ट्रांसप्लांट के लिए स्वस्थ अंगों की जरूरत है। ऑर्गन ट्रांसप्लांट के लिए इंतजार करते हुए रोजाना 20 मरीजों की मौत हो रही है। यूनाइटेड फॉर ऑर्गन शेयरिंग की रिपोर्ट कहती है कि पिछले साल अमेरिका में अड़तीस सौ हार्ट ट्रांसप्लांट किए गए, जो कि एक रिकॉर्ड है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये जानकारी, हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइएगा और इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ भी जरूर शेयर करें। ऐसी और रोचक जानकारी जानने के लिए PRSD News को अभी सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि ऐसी कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी आपसे कभी छूटने ना पाए। धन्यवाद। ऐसी और भी रोचक और दिलचस्प खबरें जानने के लिए आप विजिट कर सकते हैं हमारी website W W W dot P R S D news dot in. Link description में दिया हुआ है, अभी जाएं और विजिट करें हमारी website W W W dot P R S D news dot in.